नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजदीप सजवान और आज हम बात करेंगे उस अभिनेता के बारे में जिन्होंने साउथ की सिनेमा को सफल बनाने में बहुत बड़ा योगदान दिया और जिनकी फिल्मों के लाखों करोड़ों लोग दीवाने हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ सूर्या भाई यानी नागार्जुन सर की, जिनकी बेहतरीन फिल्मों को साउथ में ही नहीं बल्कि पूरे भारत में बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है और इनकी गिनती उन अभिनेताओं में होती है जिनके दम पर आज के समय में साउथ का सिनेमा पूरी दुनिया में पसंद किया जा रहा है। तो कैसे बने हुए साउथ के इतने बड़े सुपरस्टार, आज हम इसी के बारे में बात करेंगे।
మీరు చూడలా అన్నా ఓసారి చూపించు.
दोस्तों, नागार्जुन सर का पूरा नाम Akkineni Nagarjuna है। वह एक एक्टर, प्रोड्यूसर, डांसर और बिजनेसमैन है। उनका जन्म 29 अगस्त उन्नीस सौ उनसठ को चेन्नई में हुआ था। उनके पिता का नाम नागेश्वर राव अक्किनेनी है, जो कि साउथ के जाने माने अभिनेता थे, और उनकी मां का नाम अन्नपूर्णा अक्किनेनी है। दोस्तों, नागार्जुन सर का जन्म वैसे तो चेन्नई में हुआ था, लेकिन बाद में वे अपने परिवार के साथ हैदराबाद, तेलंगाना में बस गए और हैदराबाद से ही उन्होंने अपनी पढ़ाई लिखाई पूरी की। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई हैदराबाद पब्लिक स्कूल और लिटिल फ्लावर जूनियर कॉलेज से पूरी की। इसके अलावा इन्होंने ईस्टर्न मिशिगन यूनिवर्सिटी से एमएस में ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की। फिल्मी परिवार से होने के कारण इन्होंने भी अपना करियर फिल्मों में ही बनाने का निश्चय किया। इनके पिता साउथ के एक बड़े अभिनेता थे, इसलिए उन्हें ज़्यादा संघर्ष नहीं करना पड़ा और फिल्में भी आसानी से मिल गई। इन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ अड़सठ में आई फिल्म सूडी गुडालू में एक चाइल्ड आर्टिस्ट के रूप में की थी। इस फिल्म में उनके पिता लीड रोल में थे। इसके बाद उन्होंने उन्नीस सौ छियासी में आई तेलुगु फिल्म विक्रम में लीड एक्टर की भूमिका निभाई थी। ये फिल्म साल उन्नीस सौ तिरासी में आई हिंदी फिल्म हीरो का रीमेक था। यह फिल्म सुपर डुपर हिट रही और इस फिल्म में दर्शकों ने उनके अभिनय को भी खूब सराहा। उसके बाद इन्होंने साल उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म आखिरी पोथाराम में काम किया। ये फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इस फिल्म में उन्होंने श्रीदेवी और सुहासिनी के ऑपोजिट काम किया था। इसके बाद उन्होंने उन्नीस सौ नवासी में डायरेक्टर मणिरत्नम की फिल्म गीतांजलि में भी काम किया। इस फिल्म में उनके अभिनय की खूब तारीफ हुई और इस फिल्म के जरिए उन्हें पहला नेशनल अवार्ड भी मिला। साउथ की फिल्मों में धमाल मचाने के बाद नब्बे के दशक में उन्होंने हिंदी सिनेमा में भी डेब्यू किया। उन्होंने बॉलीवुड के मशहूर डायरेक्टर राम गोपाल वर्मा की फिल्म शिवा से अपना बॉलीवुड में डेब्यू किया। ये फिल्म भी सुपरहिट साबित हुई। इसके बाद तो उन्होंने कई बॉलीवुड फिल्मों में भी काम किया, जैसे उन्नीस सौ बानवे की फिल्म खुदा गवाह में अमिताभ बच्चन के साथ, उन्नीस सौ बानवे में फिल्म द्रोही, उन्नीस सौ पचानवे की फिल्म क्रिमिनल, उन्नीस सौ में सबसे बड़ा मवाली, उन्नीस सौ छियानवे में ही मिस्टर बेचारा, जब दिल किसी पर आता है, अंगारे, जख्म आदि जैसी कई हिंदी फिल्मों में उन्होंने काम किया। अपनी इन्हीं बेहतरीन फिल्मों के दम पर वे लोगों का दिल जीतने में सफल रहे। अब उन्हें साउथ में ही नहीं बल्कि नॉर्थ में भी लोग पहचानने लगे थे। 2004 में आई इनकी फिल्म मास और 2007 में आई इनकी फिल्म डॉन नंबर वन काफ़ी ज़्यादा सुपरहिट रही। फिल्म डॉन नंबर वन में सूर्या भाई का किरदार निभाने के बाद ज़्यादातर लोग इन्हें सूर्या के नाम से ही जानने लगे, क्योंकि डॉन नंबर वन इनकी सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म थी और उस समय ज़्यादातर हिंदी ऑडियंस को इनका नाम नहीं पता था, इसलिए लोग इन्हें सूर्या भाई कहकर ही बुलाने लगे। इसके बाद भी इन्होंने कई ब्लॉकबस्टर फिल्मों में काम किया और लोगों का खूब मनोरंजन भी किया। लेकिन 2011 में इनकी माता का निधन हो गया और इसके बाद उन्होंने खुद को संभाला और कई और कामयाब फिल्मों में भी काम किया। वहीं उनकी निजी ज़िंदगी की बात करें तो वे दो बार शादी कर चुके हैं। साल उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने लक्ष्मी राम नारायण से शादी की थी और 1990 में उनका तलाक हो गया। इसके बाद साल उन्नीस सौ बानवे में उन्होंने अमला से शादी कर ली। वैसे नागार्जुन सर और बॉलीवुड एक्ट्रेस तब्बू संग अफेयर को लेकर भी खूब चर्चाओं में रहे। कहा जाता है कि दोनों एक दूसरे को बहुत पसंद करते थे। दोनों की मुलाकात तब हुई जब दोनों ने एक साथ एक ही फिल्म में काम किया, लेकिन दोनों की ही शादी नहीं हो पाई क्योंकि नागार्जुन सर शादीशुदा थे और वे तीसरी शादी नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने तब्बू से शादी नहीं की और दोनों बाद में अलग हो गए। तब्बू नागार्जुन से बेहद प्यार करती थी, इसलिए वह मुंबई छोड़कर हैदराबाद में ही बस गई। बता दें कि उन्होंने अभी तक शादी नहीं की है। वहीं उनके बेटों की बात करें तो उनके दो बेटे हैं। उनके एक बेटे का नाम नागा चैतन्य है और दूसरे बेटे का नाम अखिल अक्किनेनी है। दोनों ही साउथ के सुपरस्टार हैं। दोस्तों वैसे मैं आपको बता दूं कि साउथ की मशहूर एक्ट्रेस सैमंथा रुथ प्रभा उनकी बहू है, जो कभी उनके साथ फिल्मों में काम किया करती थी। नागार्जुन सर एक बेहतरीन अभिनेता है। उन्हें अपने फिल्मी करियर में कई सारे अवार्ड्स भी मिले हैं, जैसे तीन बार फिल्मफेयर अवार्ड साउथ, नौ बार नंदी अवार्ड और एक बार नेशनल अवार्ड भी मिल चुका है। दोस्तों यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं साउथ के अन्य अभिनेताओं के ऊपर भी वीडियो बना सकूं। धन्यवाद।